हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको 22 मार्च MPTET का जो फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम हुआ है उसके question के बारे में बताने वाले हैं। यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक एवं शेयर कर दीजिए। तो चलिए ये वीडियो को शुरू करते हैं।
क्या तो क्या करो तो
आज का हमारा पहला question है, कोहलबर्ग के अनुसार परंपरागत नैतिक स्तर का काल है।
मैं देखिए बोल रहा हूँ उसको खोल के देखो नया चूतिया आया
तो कोहलबर्ग के अनुसार परंपरागत नैतिक स्तर का जो काल है, जो समय है, वह है 10 से 13 वर्ष।
बिल्कुल नहीं रखा, खोल के पढ़ सकता
नेक्स्ट question पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तितली के बच्चे को क्या कहते हैं? तो तितली के बच्चे को कैटरपिलर कहा जाता है। कैटरपिलर तितली के बच्चे को कहा जाता है।
है। जाओ ट्राई करते जाओ, जब दिख जाए तो मेरे को बताना।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अक्टूबर 2021 में नासा ने किस ग्रह के लिए लूसी मिशन लॉन्च किया था? तो यह लॉन्च किया था बृहस्पति के लिए। बृहस्पति ग्रह के लिए नासा ने लूसी मिशन लॉन्च किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, राजीव गांधी पर्यावरण पुरस्कार की स्थापना किस वर्ष की गई थी?
सबसे बिंदी कमाल
तो यह की गई थी सन 1993 में।
सबसे बिंदी
सन 1993 में राजीव गांधी पर्यावरण पुरस्कार की स्थापना की गई थी।
खोल करके देखा था ना पहले
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, कपास किस राज्य की प्रमुख फसल है? तो यह है गुजरात राज्य की। गुजरात राज्य की प्रमुख फसल कपास है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, जीन पियाजे के अनुसार 2 से 7 वर्ष का जो बालक है उसके विकास की अवस्था को क्या कहा जाता है? 2 से 7 वर्ष के बीच का जो बालक है उस विकास की अवस्था को क्या कहा जाता है? तो उस अवस्था को कहा जाता है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। मूर्त संक्रियात्मक अवस्था जीन पियाजे के अनुसार 2 से 7 वर्ष तक के जो बालक होते हैं उन्हें कहा जाता है, उस अवस्था को कहा जाता है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, स्वस्थ आंख से किसी वस्तु को देखने के लिए न्यूनतम कितनी दूरी होनी चाहिए? तो उस वस्तु की दूरी होनी चाहिए 25 सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, बेसिक शिक्षा के प्रतिपादक कौन है? तो बेसिक शिक्षा को किसने दिया था? बेसिक शिक्षा को महात्मा गांधी जी ने दिया था। तो महात्मा गांधी जी बेसिक शिक्षा के प्रतिपादक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, पंचवटी में कौन सा समास है? तो पंचवटी में द्विगु समास है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान जो है वह है पश्चिम बंगाल में। पश्चिम बंगाल में सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नागफनी में प्रकाश संश्लेषण किसके द्वारा होता है? नागफनी में प्रकाश संश्लेषण तने के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। कौन से मनोवैज्ञानिक ने सहयोगात्मक समाधान पर बल दिया है? तो सहयोगात्मक समाधान पर बल किसने दिया है? तो वाइगोत्स्की जी ने सहयोगात्मक समाधान पर बल दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखते हैं, चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व मलेरिया दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व मलेरिया दिवस जो है वह मनाया जाता है 25 अप्रैल को। 25 अप्रैल को विश्व मलेरिया दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। शिक्षण विधि क्या है? तो शिक्षक द्वारा छात्र को ज्ञान देने की जो विधि होती है, शिक्षक जो छात्र को ज्ञान देते वक्त या पढ़ाते वक्त जिस जिस विधि का भी यूज़ करता है, उपयोग करता है, उसे ही शिक्षण विधि कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक वर्ष का शिशु जब हाथ, पैर, कान इत्यादि से सोचता है या सोचते हैं तब वह किस अवस्था में होते हैं? तब वह इंद्रियगामक अवस्था में होते हैं। छोटे बच्चे इंद्रियों के द्वारा सोचते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ढोकला लेमन राइस चावल किस क्षेत्र के पकवान हैं? ढोकला लेमन राइस चावल किस क्षेत्र के पकवान हैं? तो यह गुजरात के प्रमुख पकवान हैं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अभी सेकेंड शिफ्ट का भी वीडियो आपके सामने जल्दी ही आएगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक एवं शेयर कर दीजिए। Thank you.